जय हिंद। आपने थंबनेल में पढ़ ही लिया होगा कि क्या इस वीडियो का टॉपिक रहने वाला है। मैं आपको बताना चाहूँगा कि बॉक्सिंग के Weight categories और कुछ रूल रेगुलेशन बदल गए हैं, जिनको जानना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि आप साल भर ट्रेनिंग करेंगे, अपना वेट सेट करेंगे, फिर जाके टूर्नामेंट में उतरेंगे। क्योंकि भाई बॉक्सिंग में क्या है, अपने मसल्स मांस को देखते हुए हम लोग जो है टूर्नामेंट में उतरते हैं, ताकि हम अच्छे से अच्छा परफॉर्म कर पाएँ। सबसे पहली बात मैं ये बताऊँगा कि ये Weight category change क्यों है। पहले भी ऐसे ही हुआ है, हर तीन या चार साल में Weight categories बदलती आई हैं, रूल रेगुलेशन बदलते आए हैं। तो इस बार भी कुछ ऐसा ही हुआ है। तो इस बार इसके पीछे जो कारण है वो बताऊँगा आपको। इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी ने इंटरनेशनल बॉक्सिंग एसोसिएशन को उसको सस्पेंड कर रखा है। तो जब जो है इंटरनेशनल बॉक्सिंग एसोसिएशन निलंबित है तो ओलंपिक में बॉक्सिंग इवेंट कैसे होगा? इस बार तो इवेंट हो गए, इससे पहले वाले ओलंपिक में भी हो गए, जबकि सस्पेंड बॉडी थी। नेक्स्ट ओलंपिक के लिए इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी ने साफ कहा है कि मैं बॉक्सिंग इवेंट को लॉस एंजलिस वाले 2028 वाले ओलंपिक में नहीं कराऊंगा। क्यों नहीं कराऊंगा? रीजन ये है कि जब भाई बॉडी निलंबित हो रखी है, सस्पेंड हो रखी है, तो रिस्पॉन्सिबिलिटी कौन लेगा उस इवेंट की? हर कंट्रीज को इसके लिए लेटर जारी किया था, आप इस सस्पेंड बॉडी के साथ छोड़ें ताकि जो है नई कोई बॉडी बने और फिर ओलंपिक में ये गेम कंटिन्यू हो जाए। तो इसके लिए अभी लेटेस्ट न्यूज़ थी, उसके आपको दिखाता हूँ। उसमें बता रखा है साहब कि worldboxing और boxingfederation of India ने आपस में ज्वाइन कर लिया है, हैंड ज्वाइन कर लिया है। तो ऐसे ही बहुत सारी कंट्री ने धीरे धीरे इनको ज्वाइन कर रहे हैं बॉक्सिंग, worldboxing को। आ, देखो ये लेटर था, एक, एक अखबार कटिंग में दिखाता हूँ आपको। इसमें लिखा है विश्व मुक्केबाजी से जुड़ा भारतीय मुक्केबाजी संघ। भारतीय मुक्केबाजी महासंघ ने शुक्रवार को निलंबित आईबीए से नाता तोड़ लिया है और ओलंपिक में खेल के भविष्य को लेकर खतरे से निपटने के लिए विश्व मुक्केबाजी से जुड़ गया है। जो मैं बताया था worldboxing, उससे जुड़ गया है। हालांकि उसने खुद को अभी आईबा से अलग नहीं किया है, है ना, अभी अलग नहीं किया, लेकिन इसको ज्वाइन कर लिया। आई ओ, ये लिखा आईओसी मतलब इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी से अलग नहीं किया है। आईओसी ने महीनों पहले जताया था कि अगर राष्ट्रीय महासंघ, मतलब अगर जो है नेशनल की जो, अ, बॉडीज हैं बॉक्सिंग की, वो अपने आप को इनसे अलग नहीं करेंगे तो लॉस एंजलिस वाले ओलंपिक में खेल को हटाया जा सकता है। तो इसको लेके भाई ये खूब सारी कटिंग से मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये निकली थी। worldboxing को जब ज्वाइन कर लिया तो worldboxing के जो रूल रेगुलेशन Weight categories है उनको ही लेके टूर्नामेंट शुरू हो चुके हैं इंडिया में, जो अभी कि टैलेंट हंट जो टूर्नामेंट चल रहा है नोएडा में, ग्रेटर नोएडा में, उसमें बिल्कुल इनके, इन्हीं के जो है फॉर्मेट पे वो टूर्नामेंट कराया जा रहा है। तो इसमें क्या Weight categories होगी उसको लेके बात करूँ। पहले क्या होता था, यूथ में और अपने इलाइट में सेम Weight categories होती थी, चाहे वो वुमेन्स है चाहे मेंस है, लेकिन अब वैसा नहीं है। इलाइट की Weight category कुछ और है और यूथ की वेट, Weight categories कुछ और है। इलाइट का नाम इलाइट ही रखा गया है और यूथ का नाम अंडर 19 रखा गया है और जूनियर का नाम अंडर 17 रखा गया है। ठीक है, Weight categories के लेके बात करो। सबसे पहले मैं बताऊंगा आपको सीनियर की Weight category के बारे में बात करते हैं। तो ये रही है आपकी भाई इलाइट की Weight category. Elite की जो एज बताई है इसने, हाँ सबसे पहले बात इसके कुछ रेगुलेशन पहले आपको बता दूं कि फॉर्मेट क्या रहेगा। फॉर्मेट रहेगा आपके 19 साल से लेकर 40 साल तक इलाइट बॉक्सर कहलाएंगे और 17 से 18 एज ग्रुप के बॉक्सरों को अंडर 19 बॉक्सर कहेंगे और 15 से 16 वाले बॉक्सरों को अंडर 17 बॉक्सर कहेंगे और उससे नीचे वाले बॉक्सरों को हम अंडर 15 बॉक्सर कहेंगे। ठीक है, क्लियर हो गया दोस्त, ये फॉर्मेट है। और उसके बाद अब Weight categories के लेके बात करेंगे। ये लाइट, ये लाइट में, ये लाइट मेंस की बात करेंगे सबसे पहले। इलाइट मेंस में जहां पे पहले 13 Weight categories होती थी, अब उसमें तेरह, तेरह में से 12 Weight categories कर दी है। जो मिनिमम वेट हमारा होता था, लाइट फ्लाई हम उसे कहते हैं या मिनिमम Weight categories कहते हैं, उसको हटा दिया गया अभी। सबसे पहला वेट 46 से 51 कर दिया दोस्त, ठीक है, इसको नाम दे दिया फ्लाई वेट। उसके बाद है 51 से 54 बैंटम वेट, जो पहले भी था। 54 से 57 फेदर वेट, 57 से 60 लाइट वेट, 60 से 63.5 लाइट वेल्टर वेट, 63.5 टू 67 वेल्टर वेट, 67 से 71 लाइट मिडिल वेट, 71 से 75 मिडिल वेट, 75 से 80 लाइट हैवी वेट, 80 से 86 क्रूजर वेट, 86 से 92 हैवी वेट और 92 प्लस सुपर हैवी वेट। 12 Weight category कर दी अभी इलाइट मेंस में। अब हम बात करेंगे वुमेन्स वेट, इसमें भी 12 वेट हैं। जो फर्स्ट वेट है इसमें वो है 45 से 48, इसका नाम दिया लाइट फ्लाई वेट। नेक्स्ट है 48 से 50 फ्लाई वेट, 50 से 52 लाइट बैंटम वेट, 52 से 54 बैंटम वेट, 54 से 57 फेदर वेट, 57 से 60 केजी लाइट, लाइट वेट, 60 से 63 केजी लाइट वेल्टर वेट, 63 से 66 केजी वेल्टर वेट, 66 से 70 केजी लाइट मिडिल वेट, 70 से 75 मिडिल वेट, 75 से 81 लाइट हैवी वेट और 81 प्लस ये आएंगे हैवी वेट। ये 12 Weight categories women's में भी कर दी गए। अब हम नेक्स्ट बात करेंगे अंडर 19 वाले बॉक्सरों की। अंडर 19 बॉयज और गर्ल्स में क्या Weight category रहने वाली है। अंडर 19 में जो Weight category है वो कुछ इस प्रकार है।
ठीक है, पहले हम मेंस की बात करेंगे। मेंस में 47 से 50 फ्लाई वेट, 50 से 55 बैंटम वेट, 55 से 60 लाइट वेट, 60 से 65 वेल्टर वेट, 65 से 70 लाइट मिडिल वेट, 70 से 75 मिडिल वेट, 75 से 80 लाइट हैवी वेट, 80 से 85 क्रूजर वेट, 85 से 90 heavy weight, 90 plus super heavy weight. ये था under 19 men's boxer weight categories. अब हम बात करेंगे under 19 women's weight categories की। इसमें पहला वेट 46 से 48 लाइट फ्लाई वेट, नेक्स्ट है 48 से 51 फ्लाई वेट, 51 से 54 बैंटम वेट, 54 से 57 फेदर वेट, 57 से 60 केजी लाइट वेट, 60 से 65 light welter light welter weight, 65 से 70 लाइट मिडिल वेट, 70 से 75 मिडिल वेट, 75 से 80 light heavy weight, 80 plus heavy weight. ये था अभी under 19 boxer weight category. तो अब हम बात करेंगे अंडर 17 मेंस बॉक्सरों के बारे में। तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहूंगा अंडर 17 मेंस और वुमेन्स दोनों की weight category as it is same है, मतलब एक ही वेट कैटेगरी है। तो मैं बताऊंगा आपको, सबसे पहली वेट कैटेगरी आती है, इसमें है 44 से 46 पिन वेट कहेंगे इसको। उसके बाद 46 से 48 इसको बोलेंगे लाइट फ्लाई वेट। उसके बाद 48 से 50 फ्लाई वेट, 50 से 52 लाइट बैंटम वेट, 52 से 54 बैंटम वेट, 54 से 57 फेदर वेट, 57 से 60 केजी लाइट वेट, 60 से 63 लाइट वेल्टर वेट, 63 से 66 वेल्टर वेट, 66 से 70 लाइट मिडिल वेट, 70 से 75 मिडिल वेट, 75 से 80 KG light heavy weight, 80 plus heavy weight. ये थी हमारी under 17 boys and girls weight categories. तो दोस्तों ये मैंने बताया आपको वेट कैटेगरीज के बारे में जो नई चेंज हुई। इसी फॉर्मेट पे अब सारे कंपटीशन होंगे। बाउट का फॉर्मेट क्या रहेगा अब करेंगे हम उसके बारे में बात। अंडर 19 और अंडर अंडर 19 और ये लाइट जो बॉक्सर रहेंगे उनके तीन तीन मिनट के तीन राउंड रहेंगे और बाउट के बीच में एक एक मिनट के दो इंटरवल रहेंगे, रेस्ट पीरियड रहेगा। अंडर 17 से नीचे के जितने भी बॉक्सर रहेंगे अंडर 17 अंडर 15 उनका रहेगा दो दो मिनट के तीन राउंड रहेंगे और एक एक मिनट उनका रेस्ट पीरियड रहेगा। तो आज मैंने आपको बताया नई वेट कैटेगरीज के बारे में, रूल रेगुलेशन के बारे में। आगे भी आपको इसी प्रकार अपडेट मिलती रहेगी और मेरे चैनल को फॉलो करें ताकि जो है नई अपडेट जो भी रहेगी मैं बॉक्सिंग की अपडेट आपको देता रहूंगा। Thank you, thank you so much. जय हिंद।